नमस्कार प्यारे साथियों, नरेंद्र मैथ चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। आज अपनी Railway ALP की पेपर सॉल्यूशन की दसवीं क्लास होने जा रही है और तीन अगस्त दो तेरह अगस्त 2018 का Shift 1 का सॉल्यूशन पेपर आज पेपर पेपर सॉल्यूशन करवाने जा रहे हैं। आज दोस्तों ऑपरेटर नहीं है और मुझे पता नहीं है कमेंट शो कैसे हो रहे हैं, शो न शो हो रहे हैं, तो आज मैं आपके कमेंट नहीं पढ़ पाऊंगा, इसके लिए माफ़ी चाहता हूं। सिर्फ आज फिर भी आप बने रहना क्लास में, ठीक है। वैसे तो मैं मेरे कमेंट शो नहीं कर रहे हैं, मैं देख भी नहीं पाऊंगा, फिर भी है ना मैं क्वेश्चन को हर हर क्वेश्चन को दो बार और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। और नहीं होता तो आप कल कल वाली क्लास में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन है कि the LCM of 48 and 54 is, कि 48 और 54 का एलसीएम क्या है। 48 और 54 का एलसीएम निकालने का तरीका बताता हूं आपको कि ये 48 है और ये 54 है, तो 48 और 54 में ऐसी क्या कॉमन संख्या है जिनका दोनों में भाग जाता है। तो 48 किसके टेबल में आता है, 6 की टेबल में, तो 6 कॉमन ले लिया, तो 6 कॉमन ले लिया तो यहाँ कितना बचा, आठ छह अड़तालीस और छः नाम चौवन, तो 9 बच गए। अब इन दोनों में कोई कॉमन ले सकते हैं, आठ और नौ में कोई भी संख्या कॉमन नहीं ले सकते, तो कॉमन नहीं ले सकते तो एलसीएम के लिए क्या करेंगे, इन तीनों संख्याओं को मल्टीप्लाई कर दो, जो कॉमन लिया वो छः और इन दोनों का आपस में गुणा कर दो, तो छः गुणा आठ गुणा नौ, और ये एलसीएम आ गया इस क्वेश्चन का। सबसे इजी सवाल था, छः गुणा आठ गुणा नौ, इसी प्रकार निकालते हैं एलसीएम। नेक्स्ट कि छह प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से एक धनराशि 6.5 वर्ष में, मतलब साढ़े छह वर्ष में आठ सौ चौंतीस रुपये हो जाती है, तो प्रारंभ में निवेश की गई राशि थी। मैंने इसके लिए हर क्लास में यह सूत्र हमेशा बताया है कि अगर मिश्र धन दे देता है हमें तो मूलधन वन प्लस दर गुणा समय बटा सौ बराबर अमाउंट। क्या अमाउंट, मूलधन का हमें पता नहीं, एक प्लस दर कितनी है छह प्रतिशत और समय कितना है छह, छह से एक बटा दो तो तेरह बटा दो, तेरह बटा दो और नीचे सौ बराबर ये कितना दे रखा आठ सौ चौंतीस। अब छह से कट करेंगे तो तीन बार और दो से कट हो गए तो पी, ये सौ और तेरह को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो उनचालीस, तो सौ तो एक सौ उनचालीस।
और बटे सौ बराबर आठ सौ चौंतीस। अब देखो डायरेक्ट कैलकुलेशन करने का तरीका, हमें पूछा क्या है, प्रारंभ में निवेश की गई राशि, मतलब पी का मान मूलधन प्रिंसिपल पूछा है। अब प्रिंसिपल तो पूछा है इसमें, लेकिन ये देखो कि पॉइंट में कोई आंसर है, पॉइंट में कोई आंसर नहीं ऑप्शन में, ठीक है। आगे ये लिखा हुआ है कि कोई निकटतम राशि की हो सकता है कि पूर्णांक में बदल दिया हो, जैसे मान लो छह सौ फीसद छह सौ चौहत्तर आ गई हो, तो ये भी नहीं है। तो फिर क्या हो सकता है कि नहीं, इसमें ये दिया हुआ है कि निकटतम मान या निकटतम दो पूर्णांकों के लगभग आंसर बताइए, तो वो भी नहीं है। तो ये इसका मतलब है कि इस एक सौ उनचालीस का आठ सौ चौंतीस में पूर्णतः भाग जाएगा, और पूर्णतः भाग जाने के लिए पहले दस से गुणा करेंगे तो तेरह सौ नब्बे, मतलब दस संख्या दस से कम ही होगी। अब दस से कम होने के लिए नौ को नौ को एक से लेकर दस से किस संख्या से गुणा करेगी चार आ जाए, तो ओनली छह ही एक ऐसी संख्या है जिससे नौ को मल्टीप्लाई करने पर चार आएगा। तो एक सौ उनचालीस को, तो यहाँ पे था एक सौ उनचालीस बटे पी, तो एक सौ उनचालीस को अगर छह से कट करते हैं तो छह आ जा छह आ जाता है, तो पी बराबर आंसर कितना आया छह सौ, कितना आया छह सौ, तो आंसर आ गया ए। ये सूत्र आपको बिल्कुल दिमाग में बिठा के रखना है, ये बस, ये चाहे सूत्र रख लो या समझ लो, ये समझने की बात यही है। ये ब्याज आता है, ये ब्याज आता है और ब्याज के साथ ये मूलधन हो गया, तो मूलधन प्लस ब्याज क्या हो गया, अमाउंट हो गया। और ये और ये सूत्र कैसे आता है ये भी बता देता हूँ। ये इस प्रकार आता है कि ये मान लो ये मूलधन है पी, या सौ रुपये मूलधन है, ठीक है। अब सौ रुपये मूलधन है, उसका आर प्रतिशत कितना, आर प्रतिशत, तो आर प्रतिशत कितना होगा इसका, आर प्रतिशत ब्याज तो आर होगा, सौ का दस प्रतिशत दस होगा तो सौ का आर प्रतिशत आर होगा, ठीक है। कितने समय के लिए, वार्षिक है तो एक वर्ष के लिए, तो एक वर्ष के लिए, और प्रतिशत को हटाने के लिए सौ से भाग, तो कितना कितना आया, ये एक साल का आ गया। कितने साल का चाहिए, टी वर्ष का चाहिए, तो ठीक है, तो सौ गुणा आर गुणा टी बटा सौ। अब इसमें ऐसा है कि हमने सौ मूलधन माना, लेकिन एक्चुअल में मूलधन क्या है, पी, तो पी पर आर प्रतिशत की दर से एक साल का ब्याज ये हो गया, तो टी साल का कितना ब्याज होगा, पी आर टी बटा सौ। ये क्या है, सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज। सिंपल इंटरेस्ट होता है मूलधन पर ब्याज, और चक्रवृद्धि ब्याज होता है ब्याज पर ब्याज, मतलब साधारण ब्याज पर भी ब्याज लगे, उसको क्या बोलते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज। और इस उस क्वेश्चन का मैंने आंसर बता ही दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विष्णु ने बारह मेज और कुछ कुर्सियां खरीदने में पांच हजार रुपए खर्च किए, ठीक है।
एक टेबल की कीमत, मेज या टेबल की कीमत पचास रुपये और एक कुर्सी की कीमत चालीस रुपये। एक टेबल की कीमत पचास रुपये, टेबल की कीमत पचास रुपये, कितनी टेबल है? बारह, और कीमत कितनी है? पचास रुपये। कुर्सियों की संख्या कितनी है पता नहीं तो एन, और कुर्सी का मूल्य कितना है? चालीस रुपये, और टोटल पैसे कितने खर्च किए इस पर इसने? पांच हजार। ठीक है, अब बारह को पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो साठ, और साठ आगे तो छह सौ, तो चालीस एन, चालीस एन बराबर छह सौ, पांच हजार में से छह सौ गए तो चौवालीस सौ, तो एन बराबर चौवालीस सौ बटा चालीस, तो जीरो से जीरो कट गया और चौवालीस डिवाइड करेंगे तो ग्यारह आ गया। क्या आ गया? ग्यारह आ गया। चौवालीस सौ डबल है ना, हाँ चौवालीस सौ रहेंगे तो एक जीरो एक सौ दस आ गया। तो क्या पूछ रहा है? कुर्सियों की संख्या, कुर्सियों चेयर और टेबल, चेयर कितनी आ गई? एक सौ दस, जबकि ये टेबल कितनी दे रखी थी? बारह। अनुपात पूछ रहा है, कट कर दो, दो से कट करेंगे तो पचपन और दो से कट करेंगे तो छः। अब इसके अलावा ये कट नहीं रही है, दो से नहीं कट रहा, ये तीन से नहीं कटेगा, पाँच और पाँच दस होता है, चार से नहीं कटेगा, पाँच से वो नहीं कटेगा, छः से ये नहीं कटेगा, सात से दोनों ही नहीं कटेंगे, आठ से दोनों ही नहीं कटेंगे, ना नौ से कटेंगे, दस से ऊपर जाने का सवाल ही नहीं है। ठीक है, तो आंसर क्या है? पचपन अनुपात छः, तो आंसर आ गया बी। तो इस प्रकार इसका आंसर आया बी। ऐसे क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन, इनको एक बार समझा दो। ठीक है, पीटर और प्रीति की उम्र के बीच का अंतर पांच वर्ष है। जब उन्होंने पैंतीस वर्ष पहले शादी, देखो ये है, ये पीटर है, पीटर है और ये प्रीति, इसको हम मान लेते हैं ए और ये इसको मान लेते हैं बी, कुछ भी मान लो लेकिन ए और बी मान लेते हैं। पीटर लड़का है, ये ये बी लड़की है, इनकी आयु का अंतर कितना है? पांच। वर्तमान आयु, ये जो अपन आयु मानते हैं ना ए और बी, ये वर्तमान मानते हैं हमेशा, ताकि जो आंसर है इनका मान है, हमें वर्तमान पूछे तो मैक्सिमम वर्तमान ही पूछता है, और वर्तमान पूछता है तो ए और बी जैसे इनके साथ जो भी इनको गुणा करना है, इनके दुगुना करना है, इनमें चार जोड़ना है, तो वो सब इन्हीं के साथ हो तो ठीक रहता है। ठीक है, अब बोल रहा है पैंतीस वर्ष पहले इन्होंने शादी की, पैंतीस वर्ष पहले, अब भी कितनी है? ए है, तो पैंतीस वर्ष पहले कितनी थी? ए माइनस पैंतीस। तो उसी टाइम पे जो प्रीति, प्रीति की आयु कितनी मानी है अपने? बी, तो वो भी बी, बी माइनस पैंतीस। अगर अभी बी मतलब अभी अगर पचास साल की है तो पैंतीस साल पहले पंद्रह साल की थी, और अभी ये पचास की है तो ये पचपन की मान लो, और ये पचपन का है तो पचपन में से पैंतीस गया तो वो बीस साल का था उस टाइम पे, ठीक है ठीक है। अब बोल रहा है पीटर की उम्र का चार गुना, पैंतीस साल पहले ए माइनस पैंतीस थी, इसका चार गुना। प्रीति की उम्र के पांच गुना, प्रीति की पैंतीस साल उम्र पहले कितनी थी, बी माइनस पैंतीस, और इसके पांच गुने के बराबर था। बस मेन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यही लागू होता है, ठीक है। अब ए बराबर यहां से यहां से ए बराबर बी प्लस पांच आ गया। कैसे आया? बी को इस तरफ जाते हैं, माइनस का चिन्ह जो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा पक्षांतरण करने पर, ठीक है। ए बराबर बी प्लस पांच रखते हैं, बी प्लस पांच माइनस पैंतीस बराबर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो पांच बी माइनस पैंतीस को पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने आएंगे, एक सौ पिचहत्तर, तो कितने आएंगे, एक सौ पिचहत्तर, ठीक है। अब चार को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो चार बी, पैंतीस में से प्लस माइनस के पैंतीस में से प्लस के पांच गए तो कितने बचे, माइनस के तीस, और माइनस के तीस से माइनस के तीस को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बीस माइनस का बराबर पांच बी माइनस एक सौ पैंतीस, ठीक है। पांच बी में से चार बी गए तो एक बी, और ये पांच बी तो एक सौ पिचहत्तर इस तरफ आ जाएगा। एक सौ पिचहत्तर में से एक सौ बीस गए तो कितने, एक सौ पिचहत्तर में से सौ गए तो पिचहत्तर बच गए, पिचहत्तर में से बीस गए तो पचपन। तो जो बी का मान आया पचपन, और बी किस किसको माना था, प्रीति को। तो जो प्रीति की एज है वो कितनी आई, पचपन साल। तो अगर प्रीति की पचपन साल है तो इसकी पीटर की कितनी होगी, पीटर की होगी पचपन प्लस पांच कितनी आ जाएगी, साठ साल। क्या बोल रहा है, तो उनकी आयु का वर्तमान योग क्या होगा, मतलब ए प्लस बी का मान पूछ रहा है, ए प्लस बी का मान पूछ रहा है। तो पचपन प्लस साठ बराबर कितना आया, पचास और पचास सौ, सौ और दस ऊपर है तो एक सौ दस, एक सौ दस और पांच एक सौ पंद्रह, कितने हैं, एक सौ पंद्रह। तो आया क्या, एक सौ पंद्रह, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समचतुर्भुज की एक भुजा की लंबाई इकतालीस सेमी है और इसका क्षेत्रफल 720 सेमी स्क्वायर है, तो इसके विकर्णों की लंबाई का योग क्या होगा। सेमी स्क्वायर है यहाँ पे, ठीक है।
समचतुर्भुज, समचतुर्भुज बनाते हैं। अब आज कमेंट नहीं दिख रहा है तो मैं आपको पूछूं भी कैसे। चलो एक बार आप इसको करने की कोशिश करो, मैं सब तब तक चित्र बनाता हूं, है ना। इसको मानते हैं ए बी सी और डी, ठीक है। ये देखो ये बना दी। अब इसकी भुजा की लंबाई कितनी है, इकतालीस, तो ये इकतालीस है तो ये भी इकतालीस होगी, और ये कितनी है, ये भी इकतालीस होगी, और ये भी इकतालीस होगी, ठीक है। क्षेत्रफल कितना दे रहा है, इसका क्षेत्रफल दे रहा है सात सौ बीस सेमी स्क्वायर, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। समचतुर्भुज की एक खासियत होती है कि उसके जो आमने सामने की एक तो चारों भुजाएं बराबर होती है और आमने सामने की भुजाएं समांतर होती है, और जो विकर्ण जिस बिंदु पर कटते हैं उस बिंदु पर ये 90 डिग्री प्रक्षेपित करते हैं। कित, कितना करते हैं, 90 डिग्री प्रक्षेपित करते हैं, ठीक है। अब ये 90 तो ये समकोण त्रिभुज बन गया, और समकोण त्रिभुज बन गया तो ये ए है, ये भी ए हो गया। अच्छा, इसके साथ साथ ये भी है कि समचतुर्भुज में विकर्ण आपस में 90 डिग्री पर ही तो काटते हैं और आपस में एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, मतलब ये भी आधा आधा होता है और ये भी आधा आधा होता है, मतलब ए ए में टूट जाएगा और ये बी बी में टूट, मतलब टू ए और टू बी, ठीक है। अब है क्या, अब ऐसा बोल रहा है ये, तो ए स्क्वायर प्लस, देखो लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर बराबर इकतालीस का स्क्वायर, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि आपको यहाँ पे ट्रिपलेट आता है तो इसकी भी आवश्यकता नहीं है। इकतालीस वाला ट्रिपलेट क्या होगा, इकतालीस का स्क्वायर कितना होता है, नौ सौ इक्यासी, तो इक्यासी रहता है, इक्यासी का ये क्या होगा, नौ, नौ का स्क्वायर इक्यासी, तो नौ में से इक्यासी में से एक चालीस हो गया एक इकतालीस। कैसे, जैसे मान लो नौ, नौ है, नौ का स्क्वायर, इसे बताता हूँ, जैसे नौ है तो नौ का स्क्वायर हो गया, अब नौ का स्क्वायर कितना आएगा, इक्यासी। अब अगर इक्यासी आ गया तो इक्यासी जो विषम संख्या होती है उनका बता रहा हूँ, सम का अलग बताऊंगा। इनका स्क्वायर कितना हुआ, इक्यासी, इक्यासी में से एक माइनस कर दो, ठीक है, माइनस कर दिया, ये कितना बचा, अस्सी। अब अस्सी को आधा आधा कर दो तो कितना आ गया, चालीस और चालीस। अब जो माइनस किया था इसको ऐड कर दो तो कितना आया, इकतालीस। कितना आया, इकतालीस। तो ये इकतालीस में ये कहता है कि इसमें से एक कर्ण होता है और एक लंबिया आधार होता है, इन दो, ये दोनों लंबे आधार होते हैं, तो चालीस, नौ और इकतालीस का रेशियो आ गया।
तो क्या आ गया, एक हो गई चालीस और एक हो गया नौ, नौ का स्क्वायर प्लस चालीस का स्क्वायर बराबर इकतालीस का, यह है तरीका। तो ए बराबर चालीस आ गए और बी बराबर नौ आ गया, तो कितना आएगा, two A plus two B. हमें तो दोनों विकर्णों की लंबाई का योग ज्ञात करना है, तो पूरा विकर्ण कितना है टू ए, पूरा विकर्ण ये कितना है टू बी, तो टू तो कॉमन ले लिया और ए प्लस बी यानी दो, ए प्लस बी, एक का मान है चालीस और बी का मान है नौ, तो चालीस और नौ उनचास, और उनचास को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो अट्ठानवे सेमी। ये तो आया इस प्रकार। एक दूसरा तरीका और है, एक तो हो गया कि A square plus B square बराबर इकतालीस का स्क्वायर यानी सोलह सौ इक्यासी, यहां तक तो हो गया। दूसरा क्या है, दूसरा होता है समचतुर्भुज का क्षेत्रफल। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल यह होता है कि दोनों विकर्णों का गुणनफल बटा दो, दोनों विकर्णों का गुणनफल, दोनों एक बटा दो गुणा दोनों विकर्णों का गुणनफल, विकर्णों का गुणनफल बराबर समचतुर्भुज का क्या होता है, क्षेत्रफल होता है। ठीक है, एक बटा दो गुणा दोनों विकर्ण कौन सा है, एक तो टू ए कंप्लीट विकर्ण कंप्लीट लेना होता है, आधा नहीं, ये आधा तो यहाँ कटाना हो गया तो ये त्रिभुज यहां तक ही आ रहा था इसलिए लिया है इसको। ठीक है, तो टू ए गुणा टू बी बराबर क्या हो गया सात सौ बीस। दो से कट करेंगे, दो कट गया तो टू ए बी बराबर सात सौ बीस। ठीक है, अब ऐसा करते हैं, देखो यहीं पे कर, जो A square plus B square plus सोलह सौ इक्यासी है तो दोनों तरफ उस टू ए बी जोड़ देते हैं, A square plus B square plus two A B बराबर सोलह सौ इक्यासी प्लस टू ए बी, इधर भी जोड़ रहे इधर भी जोड़ रहे, तो इधर तो ये आ गया, इधर टू ए बी का मान डायरेक्ट मान लिख देते हैं सात सौ बीस, कितना लिख देते हैं सात सौ बीस। ठीक है, अब ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया, ये क्या हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया। अब सोलह सौ इक्यासी क्या है, सोलह सौ इक्यासी और सोलह सौ इक्यासी प्लस यह है 720, तो 720, सोलह सौ में 700 जोड़ेंगे तो 2300 और तो चौबीस, चौबीस सौ एक। अब 2401 है तो यहीं पे कर दे, तो a plus B बराबर क्या आ गया, दिख रहा है, a plus B बराबर 2401 किसका होता है, 2400 किसके, किससे कम है, 50 के स्क्वायर से कम है। 50 का क्या होता है, 2500। अब 2500 में से 2400 कम है तो मतलब आएगा जो भी संख्या आएगी वो 50 माइनस एक आएगी, और 50 माइनस ए, 50 माइनस जो भी आएगी वो 50 माइनस एक्स आएगी। एक्स की जगह क्या आएगा, एक। एक कौन कौन सा आता है, आप ये ढूंढो कि जो एक आता है वो किसके वर्ग में आता है। तो एक तो एक के वर्ग में लास्ट में एक आता है, एक ग्यारह के वर्ग में एक आता है, एक इक्कीस, इक्कीस के वर्ग में एक आता है। अब पहली बात है इक्कीस, पचास माइनस इक्कीस, पचास माइनस इक्कीस तो इकतीस हो गया, तो छह सौ पच्चीस के नजदीक ही आ जाएगा पच्चीस के स्क्वायर तक, ठीक है, ये हो गया। दूसरा आता है ग्यारह वाला, तो ग्यारह वाला अगर ग्यारह लेस करेंगे वो तो उनतीस था, अब ग्यारह वाला लेस करेंगे उनचालीस, उनचालीस का स्क्वायर करेंगे तो नौ का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा इक्यासी, और इक्यासी आएगा, और इक्यासी में इक्यासी के लिए कितना आएगा पचास, पचास का स्क्वायर पच्चीस सौ, और पचास को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो सौ, और सौ को सौ और सौ को उनचालीस से गुणा करेंगे तो उनचालीस सौ, तो ठीक है पच्चीस सौ माइनस उनचालीस सौ और प्लस किसका उनचालीस सौ का स्क्वायर। तो वैसे वो उस, इसको इस, इस प्रकार करेंगे इसको कि ये है पचास माइनस ग्यारह, तो इसको किस प्रकार करेंगे, पचास का स्क्वायर हो गया पच्चीस सौ, इसमें क्या क्या ऐड करेंगे, इसमें ऐड करेंगे पचास को दुगुना करेंगे सौ, और सौ को ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ग्यारह सौ, ग्यारह सौ ये माइनस का, और ग्यारह का स्क्वायर वापस जोड़ देंगे इसमें तो एक सौ इक्कीस, तो पहले एक सौ इक्कीस में इसमें जोड़ देंगे तो छब्बीस सौ इक्कीस, और छब्बीस सौ इक्कीस में से ग्यारह सौ लेस करेंगे, और छब्बीस सौ इक्कीस में से ग्यारह सौ लेस करेंगे तो एक दो पाँच और एक, तो पंद्रह सौ इक्कीस, तो उनचालीस का स्क्वायर आया पंद्रह सौ इक्कीस। अब आता है पचास माइनस एक, तो ये पच्चीस सौ तो सेम सेम है, ठीक है, पच्चीस सौ सेम सेम है, और पचास का दुगुना सौ, और सौ को इससे गुणा करेंगे तो सौ, तो माइनस के सौ, एक का स्क्वायर एक, तो एक इसमें ऐड कर दो तो ये कितना आया पच्चीस सौ एक, और माइनस के सौ, तो कितना आया चौबीस सौ एक। तो किसका आंसर आया ये पचास माइनस एक, किसका आंसर आया ये उनचास का, किसका आया उनचास का। तो इसका आंसर कितना आएगा ए प्लस बी बराबर उनचास। लेकिन ए प्लस बी थोड़ी पूछ रहा, टू ए प्लस बी पूछ रहा, क्यों two A plus two B add हो रहा है, तो उनचास का डबल कितना हो जाएगा टू ए प्लस बी बराबर नाइन्टी एट, तो आंसर आ गया सी। ठीक है, लेकिन मेरे को ये तरीका अच्छा लगा क्योंकि ये इसमें दे भी दिया नहीं भी देता तो भी ये ट्रिपलेट से निकालना होता है। ये ट्रिपलेट का तरीका डायरेक्ट देखो तीन स्टेप में आंसर है, ये भी लिखाने की आवश्यकता नहीं थी, ये सूत्र लिखने की आवश्यकता नहीं थी, अगर आपको डायरेक्ट आता तो ये लिखने की आवश्यकता नहीं थी। ठीक है, नेक्स्ट, अब नेक्स्ट है कि वह संख्या ज्ञात कीजिए जो श्रृंखला को पूरा करेगी। अब अब इसका तो कम से कम आप रिप्लाई दो, ये तो रीजनिंग का भी है और ये मैथ्स का भी क्वेश्चन है। ठीक है, तो वह संख्या ज्ञात करो जो निम्नलिखित श्रृंखला को पूरा करेगी। तो इसमें जीरो है, एक है, आठ है और सत्ताईस है, तो इनमें क्या रिलेशन है, आप एक बार रिलेशन निकालो। जीरो एक आठ और सत्ताईस, जीरो एक आठ और सत्ताईस, तो ये जीरो का क्यूब है, ये एक का क्यूब है, ये दो का क्यूब है, ये तीन का क्यूब है, तो चार का क्यूब कितना आएगा, चौसठ, और चौसठ आंसर क्या आ गया, डी। कितना अच्छा सवाल था, एक सेकंड नहीं लगती ऐसे क्वेश्चन में, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं और फिर भी अपना सिलेक्शन नहीं हो रहा, तो ये तो बड़ी शर्म की बात है। ठीक है, ये क्या बता रहा है, चार सौ तिरानवे डिवाइड बाई उनतीस। देखो ये भी कितना इजी, ये हर शिफ्ट में ऐसा सवाल पूछ रहा है, ऐसे क्वेश्चन करके जाना आप, इस चीज को मत भूल जाना, इतना इजी आ रहा है, बस यहाँ आपको सोचने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, बस चिन्ह को देखना है। इतने दिन मल्टीप्लाई का चिन्ह आ रहा था, अब आ रहा है भाग का, और उनतीस, उनतीस बराबर कितना आया, सत्रह। ठीक है, अब इसको यहीं छोड़ दो। वो क्या है, चार सौ तिरानवे, चार पॉइंट तिरानवे बटे zero point zero zero one seven. इसको क्या लिखेंगे, दो जीरो नीचे जाएगा और चार जीरो ऊपर जाएगा, तो कितना आएगा, चार नौ डबल जीरो बटा सत्रह। इतने दिन अच्छी अच्छी बात यह थी कि गुणा में दे रहा था और संख्या चेंज नहीं कर, अब संख्या चेंज कैसे कर दिया, सत्रह को यहां ले जाएगा तो उनतीस आ जाएगा, और अगर उनतीस उनतीस को यहां लाओगे तो सत्रह आ जाएगा। अब सत्रह को यहां ले जाएगा तो चार सौ तिरानवे बटा सत्रह का मान कितना आया, कितना आएगा, उनतीस, और डबल जीरो पीछे ही, तो आंसर कितना आ गया, उनतीस सौ। तो आंसर आ गया डी, क्या आया, उनतीस सौ। नेक्स्ट, लाल हरे और गुलाबी टोकन वाले एक बैग में लाल से हरे टोकन का अनुपात पांच अनुपात बारह है। ये लाल है, और क्या बता रहा है, लाल फिर है हरे से, ये हरा है, और फिर क्या बता रहा है, गुलाबी से लाल, तो यार गुलाबी तो यहां पे लिख देते हैं गुलाबी, पहले लिखते हैं गुलाबी, ठीक है, क्या लिखते हैं? गुलाबी। फिर क्या लिखते हैं? लाल। और फिर क्या लिखते हैं? हरा। क्या लिखते हैं? हरा। अब लाल और हरे का अनुपात कितना आया? लाल और हरे का अनुपात आया पांच अनुपात बारह, ठीक है। और गुलाबी से लाल टोकन का अनुपात कितना है? सात अनुपात पंद्रह। तो ये दो अनुपातों को मिक्स करना मैं हर रोज बता रहा हूं, आज और देख लो, ठीक है। अब देखो इनको आज एक जगह करना और बताता हूं, ठीक है। ये दोनों का अनुपात ये है, इन दोनों का अनुपात ये है। अब ये रंग कितने? तीन है और अनुपात दे दिया चार, तो इनमें कॉमन क्या आ रहा है? लाल आ रहा है, क्योंकि दोनों में दोनों इस अनुपात में भी लाल आ रहा है, देखो ये रहा लाल, और इस अनुपात में भी लाल आ रहा है, ये रहा लाल, तो दोनों में लाल आ रहा है, तो दोनों में जो अनुपात है अगर इनको सेम कर देंगे तो यहाँ चाहे इस संख्या को यहाँ लिखो चाहे यहाँ लिखो, तो ये कैसे करते हैं? पांच है और ये पंद्रह है, पंद्रह को पांच से गुणा कर दो और पांच को पंद्रह से गुणा, लेकिन ये है कि पहले इनकी ऐसी संख्या देख लो कि दोनों बराबर, तो पांच को अगर तीन से मल्टीप्लाई करें तो पंद्रह आ रहा है, तो ठीक है, तो इस समीकरण को पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दो, वो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये क्या आ जाएगा? पंद्रह अनुपात तीन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो छत्तीस। अब आप ये देखो कि पंद्रह के अनुपात में ये छत्तीस है और जब इस पंद्रह के अनुपात में सात है तो वैल्यू तो सेम ही है ना, तो इसको कैसे लिख सकते हैं? सात अनुपात पंद्रह अनुपात छत्तीस। अब आपका कहना यह भी हो सकता है कि सर आपने इसको किसी संख्या से मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया? इसको इसलिए नहीं किया क्यों इसको एक से मल्टीप्लाई कर दो पंद्रह आ जाएगा, इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो पांच को तो पंद्रह आ जाएगा, तो इसमें इसलिए मल्टीप्लाई। हाँ अगर यहाँ पे चार होता तो यहाँ पे यहाँ इस चार से यहाँ गुणा करते और यहाँ वाले पांच से यहाँ गुणा करते, तो इस प्रकार सात अनुपात पंद्रह अनुपात छत्तीस। ये कौन से का गया? अच्छा हाँ ठीक है कोई बात नहीं। तो हरे और गुलाबी टोकन का अनुपात, हरा कौन सा है? छत्तीस, तो पहले हरा आएगा तो ये छत्तीस, फिर क्या हो रहा गुलाबी, तो गुलाबी कितना आएगा? छत्तीस अनुपात सात। मैं सोचा तीनों का पूछ रहा है, ठीक है, तो आंसर आया छत्तीस अनुपात सात, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है पांच हजार।
पांच हजार तीन सौ उनतीस का वर्गमूल क्या है? पांच हजार तीन सौ उनतीस का वर्गमूल, पांच हजार तीन सौ उनतीस के वर्गमूल के लिए मैंने कल भी बताया था, पचास का स्क्वायर कितना होता है? पच्चीस सौ। पच्चीस सौ से ज्यादा है, सौ का स्क्वायर होता है दस हजार, तो दस हजार है तो दस हजार से कम है, तो फिर अपने को कहाँ तक याद रखने थे? चौबीस तक। चौबीस बाद में वही मैंने कल फॉर्मूला बताया, वही फॉर्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। अब वो फॉर्मूला क्या है, पहले पिचहत्तर का ये देखते हैं, तो पिचहत्तर का स्क्वायर होता है छप्पन सौ पच्चीस, कितना होता है? छप्पन सौ पच्चीस, ठीक है। अब क्या करते हैं, उनतीस, आप एक से लेके चौबीस तक ऐसी संख्या देखो जिसके स्क्वायर करने, जिसका स्क्वायर करने पर अंत में उनतीस आई, तो उनतीस आई तो उनतीस आने वाली दो संख्याएं देखनी। पहली बात तो यह है कि इनमें से ऑप्शन कौन सा कट रहा है, ऑप्शन कट करने वाली बात देखो, ऑप्शन कौन सा कट रहा है, इसका भी अंत में नौ आएगा, छह वाला नौ नहीं आएगा, चार वाला नौ नहीं आएगा, दो तो कट गए। अब सत्तानवे और तिहत्तर है, ठीक है। अब सत्तानवे और तिहत्तर है तो ये तो सीधा सीधा आंसर आ गया ना कि पिछहत्तर का छप्पन सौ पच्चीस है, तो तिहत्तर, ये तो डायरेक्ट आंसर आ गया। कितना आया? तिहत्तर, क्यों इसमें आसपास में कोई है ही नहीं, तो तिहत्तर आएगा। तीन का स्क्वायर नौ होता है और लास्ट में नौ देर का, इनका स्क्वायर करेंगे तो चार का तो छह आएगा, छह का भी छह आएगा, सात का नौ आएगा, लेकिन सत्तानवे दस हजार के पास आएगा, जबकि ये पिचहत्तर का छप्पन सौ पच्चीस होता है। लेकिन इसके अलावा दूसरी कंडीशन ये है, दूसरा बताता हूँ, दूसरा है कि एक से लेकर चौबीस तक अगर स्क्वायर करेंगे तो सिर्फ एक ही संख्या है जिसके लास्ट में दोनों अंक उनतीस आते हैं, वो है तेईस, और तेईस का स्क्वायर करते हैं, तेईस का स्क्वायर करते हैं तो आता है पाँच सौ उनतीस। अब पाँच सौ उनतीस आता तो वही अपना तो तरीका। अब पचास प्लस है ना, तो सभी संख्याओं को ऐड करेंगे तो पचास को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो सौ, और सौ को तेईस, सौ को तेईस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? तेईस सौ। तेईस सौ प्लस तेईस का स्क्वायर कितना है? पाँच सौ उनतीस, तो पाँच सौ उनतीस और तेईस सौ अट्ठाईस सौ उनतीस, अट्ठाईस सौ उनतीस और पच्चीस सौ कितना आएगा? तिरपन सौ उनतीस। तो किसका आंसर आया? पचास प्लस तेईस का, और पचास प्लस तेईस कितना आ गया? तिहत्तर। कैसे जोड़ते हैं मैंने बताया, पचास को डबल करेंगे तो सौ, और सौ को तेईस से मल्टीप्लाई करेंगे तो तेईस सौ, और तेईस का स्क्वायर कितना आ गया? उनतीस, ठीक है, ये इस प्रकार आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्पों में से सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो आठ, पंद्रह और बीस में से प्रत्येक से विभाज्य है। तो पहले इनका हमें निकालना है, इन तीनों का एलसीएम निकालते हैं। पहले तीनों से वही संख्या विभाज्य होगी तो तीनों का एलसीएम होगा। पहले छोटी से छोटी एलसीएम संख्या निकालो। एलसीएम निकालेंगे तो आठ और पंद्रह का आएगा एक सौ बीस और एक सौ बीस में बीस का भी ज्यादा है, तो इनका एलसीएम कितना आया? आठ, पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना आया? कितना आया? एक सौ बीस। अब ये भी वर्गमूल है, ये भी वर्गमूल है, ये भी वर्गमूल है, ये भी वर्गमूल है, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि निम्नलिखित में से सबसे छोटी वर्ग संख्या, सबसे छोटी, इसका मतलब ये नहीं कि इनमें सबसे सबसे छोटी है जिसका एक सौ बीस का भाग जाना चाहिए उस संख्या में। तो एक सौ बीस का भाग देंगे, पहले छत्तीस सौ में देते हैं, तो छत्तीस सौ बटा एक सौ बीस, छत्तीस सौ बटा एक सौ बीस, एक जीरो से एक जीरो और बारह से गया तो तीस बार। इसमें सबसे छोटी संख्या क्या है? उनचास सौ, चौदह हजार चार सौ, छह हजार चार सौ तीन। तो यह आंसर यही आ गया, छत्तीस सौ आ गया, पहली में ही चला गया। लेकिन दूसरी ओर चेक करके देखते हैं, देखो चौसठ सौ गुणा एक सौ बीस, एक जीरो से एक जीरो, चार से कट करेंगे तो एक सौ साठ बटे तीन, छह और एक सात, पॉइंट में जाएगा नहीं जाएगा, कंप्लीटली विभाज्य होनी चाहिए। संख्या क्या होती है कि एलसीएम क्या होता है? एलसीएम एलसीएम कंप्लीटली विभाज्य होता है, ठीक है। तो ये आ गया। अब है चौदह हजार चार सौ बटा एक सौ बीस, अब एक जीरो से एक जीरो गया, बारह से कट करेंगे तो बारह बार एक सौ बीस बार। अब बात यहाँ आती है कि सर भाग तो इसमें भी जाता है ना, हाँ मैं भी इसके लिए एग्री हूँ कि ये भी वर्गमूल है और ये भी वर्गमूल है, और दोनों ही, ये एक सौ बीस का है और ये साठ का है, और दोनों ही है ना, दोनों में एक सौ बीस का भाग जा रहा है, ठीक है। तो फिर के सर अपन इसको क्यों नहीं कर सकते? इसको करने का कारण है पहले क्वेश्चन में दिया है सबसे छोटी वर्ग संख्या, जो ऑप्शन में दी हुई है सबसे छोटी वर्ग संख्या, सबसे छोटी वर्ग संख्या छत्तीस सौ है, नहीं कि चौदह, चौदह हजार चार सौ तो बहुत ज्यादा है। तो छोटी से छोटी संख्या देखनी थी जिसमें एक सौ बीस का भाग भी जाए और वो वर्गमूल भी हो और छोटी भी हो। तो छोटी हो सकता है छत्तीस सौ की जगह चौसठ सौ भी हो जाता या उनचास सौ भी हो जाता, जरूरी नहीं कि छोटी छोटी छत्तीस सौ ही थी। छत्तीस सौ नीचे अगर तैंतीस सौ होती, तैंतीस सौ में भाग नहीं जाता ना बारह का, तो वो भी कोई इश्यू नहीं थी, ठीक है, एक सौ बीस का। तो इस प्रकार इसका आंसर आया ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, बीस प्राप्त करने के लिए बत्तीस गुणा तीन को किस किस संख्या से विभाजित करना चाहिए? अरे किस संख्या से विभाजित करनी चाहिए? तो ये बत्तीस, देखो कितना अच्छा सवाल आया, कितना इजी, ये बड़ा बटा किससे हमें नहीं पता किससे, ए मान लो अपना तो ए है, और कितनी प्राप्त करनी है बीस, अब प्राप्त कर लो जो भी प्राप्त करना है आपको, ठीक है। ए को उस तरफ भेज दो, बत्तीस बटे तीन, और एक को उस तरफ वज्र गुणा करेंगे तो बीस गुणा ए, ठीक है। अब चार से कट करेंगे तो ये पांच बार और चार से कट करेंगे तो ये आठ बार, तो आठ बटा पांच को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह और ये क्या आ गया ए। तो वह संख्या क्या आ गई आठ बटे पंद्रह। इतना तो पता है ना कि इस संख्या को किस संख्या से विभाजित करें, नहीं पता तो उसको कोई भी मान लो, जो संख्या पूछ रहा है उसी को वो मान लो। बस मानने का तरीका यह है कि जो भी संख्या आपके समझ में नहीं आ रही है उस संख्या को, जो संख्या आपको पूछ रहा है उसी संख्या को मान लो। हाँ, ये नहीं कि यही माना, आपको अच्छा लगे कि मेरा नाम एन है, मेरा नाम पी है, मैं पी मानूंगा, मेरा नाम एस है, मैं एस मानूंगा, ठीक है। तो उसी प्रकार ये आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समित को छह दिवसीय बिक्री अभियान के दौरान अपनी यात्रा का ख्याल रखने के लिए कुछ पैसे दिए गए थे, हालांकि उन्हें अपना प्रवास चार दिन और बढ़ाना पड़ा और परिणाम स्वरूप उनका औसत दैनिक यात्रा भत्ता छप्पन रुपए कम हो गया, तो शुरुआत में उन्हें कितनी राशि स्वीकृत की गई थी? यह क्वेश्चन बोल रहा है, यह क्वेश्चन बोल रहा है कि छह दिवसीय बिक्री अभियान के दौरान अपनी यात्रा का ख्याल रखने के लिए कुछ पैसे दिए गए हैं। क्या कुछ पैसे दिए गए हैं? अब दिए गए हैं, उसको कुछ पैसे दिए गए हैं, ले, लेकिन चार दिन और बढ़ाना पड़ा। अब उन्होंने कहे तो वो चार दिन छह दिन की यात्रा पर ही थे, लेकिन फिर भी है ना उसमें उनको चार दिन और बढ़ाना पड़ा कि यात्रा में गए, मान लो कोई भी बारिश आने की वजह से प्रोग्राम कैंसिल हो जाता है तो टाइम बढ़ गया। अब टाइम बढ़ने की वजह से छह दिन की जगह दस दिन, और दस दिन करते हैं उनका औसत जो भत्ता था वो कितना कम हो गया, छप्पन रुपये कम हो गया। क्या पूछ रहा है कि शुरुआत में उतनी कितनी राशि स्वीकृत की गई थी। तो हमें मानना है एक दिन का कितना है औसत दैनिक भत्ता शुरुआती, औसत दैनिक शुरुआती शुरुआती भत्ता। अब यही तो पूछ रहा है, यही पता नहीं, ये तो पूरा कंप्लीट राशि पूछ रहा है, लेकिन छह दिन की छह से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको मानेंगे अपन, क्या मान लेते हैं, ए मान लेते हैं, ठीक है। ए अच्छा लगता है एवरेज के लिए, ए अच्छा लगता है, ठीक है, एवरेज का क्वेश्चन है, ठीक है। अब पूछ रहा है छह दिन के लिए कितना था वो, तो एक बाद में निकले, पहले क्या है, छह दिन के लिए उसे दिया गया था छह गुणा ए। अब कितनी बढ़ गई, बढ़ कितने गए, अब दस दिन के लिए यूज, इसी राशि को दस दिन के लिए यूज करना है, लेकिन एवरेज था वो कितना कम हो गया, छप्पन रुपये। तो ए एवरेज पहले ए तो था, अब कितना बत्ती भत्ता कितना कम हो गया, छप्पन रुपये। ठीक है, छः ए बराबर दस को ए से गुणा करेंगे तो दस ए माइनस का चिन्ह माइनस दस को छप्पन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच सौ साठ, छः ए उस तरफ जाएगा तो चार ए और पाँच सौ साठ इस तरफ आएगा तो प्लस के पाँच सौ साठ। ए का मान निकालने के लिए चार का भाग देंगे तो कितना आया, एक सौ चालीस। अब ये एक का मान आ गया, मतलब शुरुआत में उसे दैनिक भत्ता था वो एक सौ चालीस था। पूछ क्या रहा, शुरुआत में उन्हें कितनी राशि दी गई, दैनिक राशि कितनी, एक सौ चालीस। पूछ क्या रहा शुरुआत में कितनी, तो छह दिन की दी गई थी ना, तो छह गुणा एक सौ चालीस और एक सौ चालीस चौदह को छह से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, चौरासी और जीरो, तो आंसर कितना है, आठ सौ चालीस रुपये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे बोर तो नहीं हो रहे हैं ना, आज कमेंट नहीं देख पा रहा हूँ, दे, देख रहे हैं कि गुरुजी आज हमारी सुन ही नहीं रहे कोई बातें, वो दिल की बातें वाले कहाँ चले गए आज, दिख ही नहीं रहे। दो संख्याएं पंद्रह अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, यदि उनका एचसीएफ तेरह है तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। ये देखो एलसीएम और एचसीएफ का निचोड़ आ गया यहीं पे। किसी के अगर समझ में नहीं आ रहा था एलसीएम और एचसीएफ तो ये यही निचोड़ आ गया। इसका निचोड़ ये आया, मैं आपको बता रहा हूं कि दो संख्या पंद्रह अनुपात ग्यारह के अनुपात में है। जैसे कोई संख्या है बारह और सोलह, क्या है ऐसे ही मान लो, इसमें नहीं है ना, ठीक है, तो बारह और सोलह मान लो। अब बोलते हैं कि बारह और सोलह, तो बारह और सोलह का एक ही सिस्टम है कि इनका अनुपात निकाल, वो एलसीएम निकाल। तो एलसीएम आप कैसे निकालते हो, एलसीएम ऐसे निकालते हो कि बारह और सोलह की ऐसी कोई संख्या बताओ जिसमें बारह और सोलह का भाग जाता है। तो सोलह को दो से गुणा करेंगे बत्तीस, बत्तीस में नहीं जाता, बड़ी संख्या को गुणा करते जाओ और छोटे वाले को उसमें भाग देते जाओ। बत्तीस में फिर तीन से गुणा करो अड़तालीस, अड़तालीस में बारह का जाता है, ठीक है जाता है, तो कितना आया अड़तालीस आ गया। तो एलसीएम कितना आया अड़तालीस, ठीक है अड़तालीस आ गया। अब है कि इनका एचसीएफ, एचसीएफ होता है महत्तम समापवर्त्य, ये तो होता है एलसीएम होता है लघुत्तम, लघुत्तम समापवर्त्य कि ऐसी छोटी से छोटी संख्या जिसमें दी गई संख्याओं का पूर्णतः भाग जाता है, और एचसीएफ होता है महत्तम समापवर्त्य, और ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या जिसका दी गई संख्याओं में सभी दी गई सभी संख्याओं में भाग जाता है। तो ये उल्टे होते हैं इस प्रकार। एचसीएफ क्या आएगा, ऐसी कौन सी बड़ी से बड़ी संख्या है जिसका दोनों संख्याओं में भाग, एक का दोनों में जाता है। अब एक तो आएगा ही आएगा, अब दो का देखे देख दो का देखते हैं तो बारह में छह बार और सोलह में आठ बार, ठीक है।
अब है तीन का देते हैं तो तीन में चार बार तीन का इसमें नहीं जा रहा, तो चार का देते हैं, चार का तीन बार और चार सोलह में चार बार, ठीक है। चार का मतलब एक तो नहीं होगा, अब चार तो होगा, ऐसे हो गए होगा चार, चार से बड़ा देखो पाँच, पाँच का न बारह में जाता न सोलह में जाता, ठीक है। अब फिर देते हैं छः का, तो छः दूनी बारह लेकिन सोलह में नहीं जाता, सात का, सात का बारह में न सोलह में जाता, फिर किसका आएगा आठ का, तो आठ का बारह में नहीं जाता सोलह में जाता, तो नौ का न नौ का बारह में जाता न दस का, फिर तो किसी का जाएगा ही नहीं, तो एच सी एफ कितना आ गया चार। देखो ये एच सी एफ क्या आता है, अब इसमें से एच सी एफ कॉमन लो, तो एच सी एफ कॉमन लोगे तो ये जो बचेगा, एच सी एफ कॉमन लेने के बाद जो बचेगा ना वो दोनों संख्याओं का अनुपात बचेगा। कैसे, ये बारह में से चार कॉमन ले लिया तो तीन और सोलह में से चार कॉमन ले लिया तो चार, तो क्या है तीन अनुपात चार। अब जो अनुपात बचेगा वो आपस में कभी नहीं कटेगा, कभी नहीं कटेगा मतलब यह है कि अब एलसीएम निकालने के लिए तीनों को आपस में गुणा कर दो, बस चार गुणा तीन गुणा चार। तो इसी प्रकार ये संख्या दे रखा है कि पंद्रह अनुपात ग्यारह और इनका एच सी एफ क्या दे रखा है तेरह, तो बराबर कितना एलसीएम निकालना है, क्या निकालना है एल, अच्छा एलसीएम नहीं निकालना, ओनली यही, अच्छा संख्या ही निकालनी है, ओनली संख्या ही। तो संख्या निकालने के लिए क्या होगी, बारह और सोलह का ऐसा, तो इसको वापस अनुरूप करने के लिए अंदर गुणा कर दो, गुणा करोगे तो पंद्रह को तेरह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा एक सौ पचास प्लस पैंतालीस एक सौ पिचानवे, और तेरह को ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ तीस और तेरह एक सौ तैंतालीस, तो ये दोनों संख्याएं आ गई, तो क्या है एक सौ पिचानवे एक सौ तैंतालीस, ये आंसर आ गया, ठीक है। ये तो आ गया, ये तो संख्या है, लेकिन हमें ये देखकर बस ये पूछ लेता एलसीएम क्या करो, एलसीएम तीनों संख्याओं का आपस में गुणा कर देते, एलसीएम क्या आ जाता तेरह गुणा पंद्रह गुणा ग्यारह, जो भी आंसर आता वो आ जाता। तो ये हमेशा ध्यान रखना। अब लिखा देता हूं संख्या माना, यहां लिखाऊंगा तो समझ में नहीं आएगा, दूसरे पेज पे लिखाता हूं, ठीक है। माना संख्या है, माना संख्याएं दो संख्या में बाद में इनका एच सी एफ है, इनका एच सी एफ मान लो एन मान लो, एच सी एफ एन मान लो, एलसीएम निकालना है, एलसीएम कैसे निकालते हैं, तो इनका जो ये संख्या है तो संख्याओं का अनुपात देखो, या तो संख्या है तो संख्याओं का, संख्याओं का अनुपात, अनुपात क्या है अनुपात, अनुपात क्या रखो ए अनुपात बी, ठीक है, सॉरी, ठीक है, ए अनुपात बी। तो एलसीएम बराबर HCF multiply by A ए अनुपात बी रहता है, तो एलसीएम क्या आएगा, एच सी एफ गुणा ए गुणा बी बराबर क्या आएगा, एलसीएम। ये ये तो सूत्र बन गए और सूत्र याद रखने की आवश्यकता नहीं, इतना ही रखना है। कॉमन क्या आता है, कॉमन हमेशा ये याद रखो आप, तो इतना ध्यान रखो, एचसीएफ ये होता है कि जितनी भी संख्या चाहे दस दो चाहे पंद्रह संख्या दो, उनमें कॉमन एक आ रहा है तो एक एचसीएफ हो गया, अगर दो कॉमन आ रहा है कम, सभी में कॉमन आनी चाहिए तो वो आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार यह तो ये आ गया एचसीएफ और अनुपात को भी आपस में गुणा कर दो तो ये एलसीएम आ जाएगा। संख्याएं निकालनी है तो वो संख्याएं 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 क्या होगी, एचसीएफ तो एचसीएफ एन था तो एन गुणा ए और एन गुणा बी, इस प्रकार ये संख्याएं हो गई। तो, तो इनका ये आंसर बता ही देता इसका। तो इस प्रकार ये कंसेप्ट भी आप अपने नोटबुक में नोट करते जाइए, धीरे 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 आपके देखना कंप्लीट नोट्स बन जाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन इतना बड़ा है क्या, हिंदी कहाँ गई इसकी, अच्छा नेक्स्ट में कर दी गया, ठीक है। Consider the given question decide, ये तो वो है कि क्वेश्चन को पढ़ो, क्वेश्चन को पढ़ो और जो भी सफिशिएंट इनके कथन दिए हुए कौन सा कथन इनका आंसर देने में सफिशिएंट है, बस क्वेश्चन पढ़ो। क्या, how many cows in a herd are black, कि कितनी गायें इस एक झुंड में कितनी गायें काली है। अब हमें तो ये नहीं पता कि झुंड में एक्चुअल में गायें कितनी है, और ये बोल रहा है काली है, ठीक है। अब सिंगल से करते हैं, सिंगल से क्या करते हैं, सिंगल सिंगल से करते हैं, सिंगल एक, एक से करते हैं। एक क्या बोल रहा है, there are in total cow, मतलब हर्ड में जो झुंड है, झुंड में गायें कितनी है, कितनी है, साठ गाय, कि there are in total sixty cows, की साठ गायें हैं, ठीक है, साठ गायें हैं। अब बोल रहा है कि इसमें there are इन साठ गायें हैं और साठ गायें तो है, लेकिन इनका दूसरी बात क्या है कि इसमें काली कितनी है। तो पहला वाला क्या बोल रहा है कि काली काली कितनी है, तो इसमें तो इतने बोल रहा है कि टोटल साठ है, तो काली बताना क्या है, काली तो नहीं पता, तो ये पहला गलत हो गया। दूसरा आता है कथन दूसरा, स्टेटमेंट दूसरा बोल रहा है कि चालीस percent of them are black, मतलब उनमें से चालीस परसेंट ब्लैक, इनमें से नहीं, टोटल हर्ड में से, इन्हें नहीं पता, इसको नहीं पता कि टोटल ये, इसको ये बताया कि जो जितनी भी गायें हैं उनमें से चालीस प्रतिशत कितनी है, काली है, लेकिन इसको ये नहीं पता ना कि टोटल कितनी है, तो ये भी अकेला नहीं कर सकता। अब बोथ, बोथ को देखते हैं कि दोनों मिलकर दे सकते हैं कि, तो दोनों मिलकर ऐसे पहला बोल रहा है टोटल कितनी है, साठ, और दूसरा बोल रहा है टोटल की चालीस प्रतिशत, तो चालीस प्रतिशत, साठ की चालीस प्रतिशत कितनी होगी, दो बटा पाँच गुणा साठ, तो कितना आया आंसर चौबीस। मतलब आंसर आ रहा है, बस इतना ही देखना है, लिखना नहीं है। आंसर आ रहा है तो क्या होगा, न तो अकेला दे सकता न न तो अकेला एक दे सकता, नहीं अकेला दो दे सकता, दे सकते हैं सिर्फ दोनों मिलकर आंसर दे सकते हैं। तो दोनों मिलकर कैसे दे सकते हैं, पहला नहीं होगा, ये नहीं होगा, both statement taken together are sufficient to answer the question but neither statement. हाँ ये बोल रहा है, ये आ गया ए, ये बोल रहा है कि दोनों स्टेटमेंट मिलकर एक साथ दोनों क्वेश्चन का आंसर देने के लिए सफिशिएंट है, but neither statement alone is sufficient, बल्कि एक कोई भी स्टेटमेंट अकेला आंसर देने के लिए पर्याप्त नहीं है। ये हिंदी लो आपके प्रश्न की हिंदी और बता देता हूँ कि एक झुंड में कितनी गायें काली है, कुल गाय साठ है और उनमें से चालीस प्रतिशत काली है। मैंने हिंदी बोल ही दी थी आपको, हिंदी बोल ही दी थी आपको। दोनों कथन एक साथ लेने पर प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त, लेकिन कोई भी कथन अकेला पर्याप्त नहीं है। ठीक है, अरे वाह कितना बढ़िया क्वेश्चन है। तेरह वर्ष पहले राम की उम्र सनी की सनी से दो गुनी है, एज रेशियो, तो ये क्या है, राम है, ये क्या है, सनी, सनी है। कितने वर्ष पहले, तेरह वर्ष पहले, तो माइनस के तेरह। ठीक है, क्या बोल रहा है, राम की उम्र सनी की उम्र से, अगर सनी की उम्र एक है तो राम की उम्र कितनी हो जाएगी, दुगुनी, दुगुनी है तो दुगुनी हो गई। अब से तीन वर्ष बाद, क्या, अब से तीन वर्ष बाद, तो प्लस के तीन, तीन वर्ष बाद सनी की उम्र राम की उम्र की तीन बटा पांच हो जाएगी। राम की उम्र, राम की उम्र अगर पांच है तो सनी की उम्र कितनी हो जाएगी, तीन बटा पांच, पांच से पांच पांच कट जाएगा तो कितना आएगा, तीन। अब देखो मैं आपको बताऊं, अगर रेशियो देता और इनमें अगर आगे पीछे दो साल पांच साल कुछ नहीं लिखा तो इसका सबसे अच्छा तरीका यह है, इन दोनों का डिफरेंस निकाल लो, दोनों का डिफरेंस निकाल लो, प्लस का तीन माइनस और माइनस का तेरह यहाँ लिखने के लिए, तो प्लस का तीन और प्लस का तेरह कितना आ गया, सोलह, तो यहाँ लिख दो प्लस के सोलह और यहाँ पे प्लस के सोलह, ये रेशियो, रेशियो के लिए आर, बस ये निकाल, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो और इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई, पहले दो आर को तीन आर से मल्टीप्लाई करोगे, करोगे तो छह आर माइनस, ठीक है, एक आर को पांच से गुणा करोगे तो पांच आर बराबर पांच को सोलह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, अच्छा ये प्लस है और ये हम्म, ठीक है, ठीक है, तो सौ पाँच को सोलह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? अस्सी। फिर माइनस, देखो यहाँ माइनस तो यहाँ भी माइनस, और सोलह को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? अड़तालीस। ठीक है, छह आर में से पांच आर गया तो आर, और आर का मान कितना आ गया? अस्सी में से अड़तालीस गए तो बत्तीस। बस अब क्या पूछ रहा है? राम की वर्तमान आयु, पहले ये ये निकालो। तो तेरह वर्ष पहले कितनी थी राम की आयु? थी बत्तीस दुआ, ये चौसठ वर्ष थी और इसकी बत्तीस साल थी। देखो एक आ रहा तो बत्तीस और ये दुगुनी हो गई। तेरह साल पहले ये दोनों की उम्र थी, राम की आयु वर्तमान, वर्तमान आयु मतलब तेरह साल तो ये थी, तो तेरह साल बाद में वर्तमान पूछ रहा है तो प्लस के तेरह, और चौसठ प्लस तेरह कितने हो गए? चौसठ प्लस तेरह कितने हो गए? सतहत्तर। कितने हो गए? सतहत्तर। तो राम की आयु कितनी आ गई? सतहत्तर साल। ये रेशियो हमेशा प्रेजेंट का देता है तो जीरो आता है, यहाँ पे प्रेजेंट का देता है तो जीरो आता है, और प्रेजेंट का न देकर आगे पीछे बाद का देता है तो प्लस आएगा, और अगर पहले का देता है तो माइनस आएगा। दोनों पहले के आएंगे तो दोनों ही माइनस के आएंगे, फिर ये घटेंगे तो माइनस हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ट्रेन 375 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 27 सेकंड में पार करती है। 375 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 27 सेकंड में पार करती है। यदि ट्रेन 70 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही थी तो उसकी यात्रा अवधि कितनी थी? ठीक है, यही बताओ, उधर तो जाता। यह है कि चाल बराबर, चाल बराबर दूरी बटा समय, चाल बराबर दूरी बटा समय। ठीक है, अब चाल बराबर दूरी बटा समय, तो चाल कितनी है? सत्तर किलोमीटर पर हावर। लेकिन ये देखो ये मीटर में पूछ रहा है, ये मीटर में और ये सेकंड में, तो क्या आएगा इसको मीटर प्रति सेकंड में, और मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे? पांच बटे अठारह से। ठीक है, पांच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर दिया। अब है दूरी, दूरी कितनी है? तीन सौ पिचहत्तर मीटर लंबर लंबे प्लेटफॉर्म को, वही बात, ये प्लेटफॉर्म है। अब ये ट्रेन यहां से गुजर रही है, ठीक है, लेकिन यहां से ये देखो रेलवे, अब ये यहां से यहां तक आई पहले तो, ठीक है, यहां से, अब यहां से गई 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 गई, और जो ये इतनी लंबी है ना, ये यहाँ पे पहुंचेगी, यहाँ पे पहुंचेगी, तब इसका ये जो पीछे वाला गार्ड वाला जो बो, बोगी है वो यहाँ आएगा और यहाँ निकलेगी, तभी तो मानेंगे ना कि प्लेटफॉर्म को पार करके, अन्यथा जब मैं यहाँ खड़ा हूँ तो मेरे को तो ये दिखेगा ना कि अभी तक प्लेटफॉर्म को पार नहीं की। तो ट्रेन एक्चुअल में यहाँ से ये मुंह यहाँ है और यहाँ चला गया, तब जाकर प्लेटफॉर्म पार हुआ ना। तो ये प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है? तीन सौ पिचहत्तर प्लस दूरी कितनी आएगी? ट्रेन की लंबाई नहीं दे रखी है, पूछ यात्रा अवधि कितनी थी उसकी, यात्रा अवधि।
ये ये गलत है, देखो ये इंग्लिश में क्या हो रहा है, how was the train, कि ट्रेन कितनी लंबी थी, तो ट्रेन की लंबाई ज्ञात करो, यहां लिखना है, मैं लिख देता हूं, ट्रेन की लंबाई ज्ञात करो, ट्रेन की लंबाई ज्ञात करो। तो लंबाई कितनी है पहले प्लेटफॉर्म की, तो प्लेटफॉर्म की दूरी 375 और ट्रेन की लंबाई टी, समय कितना है 27 सेकेंड। ये इतनी बात समझ में आई ना कि ये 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 तो चाल है और चाल को ये तो मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट कर दिया। अब इसके साथ 375 क्या है, प्लेटफॉर्म है और इसमें टी इसकी लंबाई और ये सेकंड समय का भाग दे दिया। 9 से कट करेंगे दो बार और 9 से कट करेंगे तो तीन बार, 2 से कट करेंगे तो 35 बार, तो 35 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो पिचहत्तर, एक सौ पिचहत्तर, तो एक सौ पिचहत्तर तीन इस तरफ फिर आ जाएगा, तो तीन से मल्टीप्लाई करेंगे और ये कितना है तीन सौ पिचहत्तर प्लस टी। एक सौ पिचहत्तर को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा पंद्रह, दो और पाँच, पाँच सौ पच्चीस, तीन एकम तीन और दो पाँच, ठीक है ठीक है। इधर कितना आया तीन सौ पिचहत्तर प्लस टी, ठीक है। अब तीन पाँच सौ पच्चीस में से तीन सौ पिचहत्तर, पहले चार सौ लेस करो, चार सौ लेस करोगे तो एक सौ पच्चीस बच गया। अब एक सौ पच्चीस है, पच्चीस पहले एक्स्ट्रा था तो कितना आ गया एक सौ पचास, तो टी बराबर कितना आ गया एक सौ पचास मीटर, कितना आ गया एक सौ पचास मीटर, आंसर आ गया डी। यह तो इजी सा है कि चाल बराबर दूरी बटा समय वाला था, बस दूरी का पता रखना है ट्रेन वाली में कि प्लेटफॉर्म हो या आगे पुल हो तो पुल भी जुड़ जाएगा, ट्रेन भी जुड़ जाएगी, लेकिन ट्रेन की लंबाई हमेशा जुड़ेगी दूरी में, और प्लेटफॉर्म आ गया तो प्लेटफॉर्म की जुड़ेगी और पुल आ गया तो पुल की जुड़ेगी, तीनों आ गए तो तीनों की जुड़ेगी, ठीक है। एक कार्य को बारह दिनों में पूरा, ए और बी मिलकर एक कार्य को बारह दिनों में पूरा कर सकते हैं। हालांकि यदि ए अकेले काम करता है और आधा काम पूरा करता है और चला जाता है, और फिर बी अकेले काम करता है और बाकी काम पूरा, बी अकेले काम करता है और बाकी काम को पूरा करता है, तो सप्ताह, तो अरे वीक लिख दिया क्या, वीक नहीं ये वर्क है यहाँ पे, और यहाँ पे वर्क है तो यहाँ पे सप्ताह नहीं, काम पूरा करने में कुल 25 दिन लगते हैं। तो यदि बी ए से अधिक कुशल है तो बी को स्वयं कार्य करने में कितने दिन लगेंगे।
ऐसा एक क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है, पहले भी एक शिफ्ट में ऐसा क्वेश्चन आया हुआ आपने किया था। तो ये बोल रहा है कि A plus B, A plus B को कंटिन्यू लगता है बारह, और जो आधा है आधा को ए करता है और आधा को बी करता है, तो टोटल दिन कितने लगते हैं पच्चीस। ठीक है, अब पच्चीस का यह है कि इनकी वो निकालो एलसीएम, तो एलसीएम निकालोगे तो कितना आएगा बारह पच्चीस तो तीन सौ आ गया, तो बारह का तीन सौ आ गया। ठीक है, एलसीएम आ गया, ये टोटल वर्क आ गया। तो टोटल वर्क, टोटल वर्क और टोटल वर्क आ गया तीन सौ यूनिट। ठीक है, तीन सौ यूनिट आ गया। अब बोल रहा ए प्लस बी बारह दिन काम करते हैं तो तीन सौ काम को बारह दिन में करते हैं, तो एक दिन में कितना काम करेंगे one day A plus B, ये इनकी एफिशिएंसी आ जाएगी। एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी तीन सौ बटा बारह यानी पच्चीस। तो ए प्लस बी की वन मतलब एक दिन में कितना काम कर सकते हैं वो पच्चीस, पच्चीस यूनिट काम कर सकते हैं, ये इनकी एफिशिएंसी आ गई। ठीक है, अब आधा काम तो टोटल काम कितना है तीन सौ, तो आधा काम हो गया एक सौ पचास ए करता है और एक सौ पचास बी करता है, और टोटल कितने दिन में करते हैं पच्चीस दिन में। देखो ये रहा पच्चीस दिन में करते हैं। ए की एफिशिएंसी कितनी है ए है, और बी की एफिशिएंसी कितनी है बी है। अब दोनों का योग ए प्लस बी का मान कितना है पच्चीस, तो पहले बी का निकालना है तो ए को विलोम कर देते हैं, तो कितना आता है एक सौ पचास और ए बराबर ए प्लस बी बराबर पच्चीस, तो बी ए बराबर पच्चीस माइनस बी, क्या आ गया पच्चीस माइनस बी बराबर एक सौ पचास बटे बी बराबर पच्चीस। अब पच्चीस से कट करते हैं तो ये एक बार, ये छह बार, अरे माइनस ये प्लस आएगा यहाँ पे, और ये छह बार, छह को उस तरफ भेज दो, छह को आगे भेज दिया, छह को आगे भेज दिया तो वो था एक बटा पच्चीस माइनस बी प्लस एक बटा बी बराबर एक बटे छः। ठीक है, अब बी उस तरफ चला, अब एलसीएम क्या आएगा पच्चीस माइनस बी गुणा बी, पच्चीस माइनस बी तो इसका इसमें भाग दिया तो कट जाएगा, बचेगा क्या बी, तो बी प्लस, अब बी से बी कट गया तो क्या बचेगा पच्चीस माइनस बी बराबर एक बटा छः। बी से बी कट गया, छः को पांच से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ पचास, यहां भी इसको मल्टीप्लाई कर दो तो पच्चीस बी माइनस बी स्क्वायर। ठीक है, अब एक सौ पचास, सॉरी बी स्क्वायर को इस तरफ ले आओ तो बी स्क्वायर माइनस पच्चीस बी और प्लस एक सौ पचास, कैसे आया पता चल गया? बी इधर आते ही प्लस का हो जाएगा, माइनस का पच्चीस का प्लस बी है तो ये इधर आते ही माइनस का पच्चीस बी हो जाएगा। तो ऐसी कोई संख्या बताओ जो उनको गुणा करने पर था एक सौ पचास और जोड़ने पर आए कितना आए पच्चीस, तो पंद्रह और दस जोड़ने पर पच्चीस और गुणा करने पर एक सौ पचास, तो बी स्क्वायर माइनस पंद्रह बी और माइनस दस बी माइनस एक सौ पचास बराबर जीरो। तो इनके टुकड़े क्या होंगे, बी माइनस पंद्रह और बी माइनस दस, ठीक है। तो क्या क्या आ गया, तो बी का मान क्या आया, बी का मान आया पंद्रह और दस। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि सर बी की जगह पंद्रह माने या दस, लेकिन पंद्रह माने या दस, पहले पंद्रह मानो, पंद्रह मानोगे तो एक का मान कितना आएगा, पच्चीस माइनस पंद्रह दस आ गया, और अगर दस मानोगे तो पच्चीस माइनस दस कितना आ गया, पंद्रह। तो बोल क्या रहा है कि बी बी हमेशा ऐसे अधिक कुशल है, तो अधिक कुशल किस कंडीशन में होगा, इसमें, क्योंकि पंद्रह ज्यादा है, पंद्रह रहेगा तो इसका दस आएगा, तो क्या मानना है पंद्रह। पूछ क्या रहा है, तो बी को स्वयं कार्य करने में कितने दिन लगे होंगे, टोटल टोटल कार्य करने में कितना समय लगेगा, तीन सौ और बटा एफिशिएंसी कितनी है पंद्रह, तो कितना आएगा बीस डेज, कितना आएगा बीस डेज। तो आंसर आ गया सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक समचतुर्भुज के एक भुजा की लंबाई तेरह सेमी है और विकर्ण और एक विकर्ण दस सेमी, तो दूसरे विकर्ण की लंबाई ज्ञात करो। सबसे इजी सवाल, ये भी समचतुर्भुज है, ये समचतुर्भुज है, ए बी सी और डी। देखो पहले आया हुआ है ये सवाल, अगर ये कंप्लीट दस है तो ये पांच हो गया और ये पांच हो गया। अब वही ट्रिपलेट याद रखो, ट्रिपलेट याद भी ना रखो तो ये ये 90 डिग्री रहेगा समचतुर्भुज में, तो A square plus B square बराबर सी स्क्वायर, तो पांच का स्क्वायर एक सौ गुणांतर में से पच्चीस गया तो कितना आएगा एक सौ चौवालीस का बारह, तो बारह और बारह चौबीस, तो कितना आ गया आंसर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन कि एथिन अब सोलह साल का है और उसका चचेरा भाई सात साल का है, तो कितने वर्ष बाद एथिन की उम्र उसके चचेरे भाई की उम्र से एक पॉइंट पांच गुना होगी, कितने, वो बाद में देखेंगे, पहले ये देखेंगे कि ये तो रथीन है ना, तो ये रथीन है, ठीक है, ये रथीन है, रथीन अनुपात ये क्या है उसका चचेरा भाई, तो चचेरा भाई कजन मान लो, तो अगर इसकी इसकी एक है तो इसकी एक पॉइंट पाँच, जीरो लगाओ दस तो तीन अनुपात दो है, तो इसकी कितनी ज़्यादा है, एक साल। लेकिन एक ना होकर इसमें कितनी ज़्यादा है, नौ साल। देखो नौ साल तो गुणा नौ, तो ये कितना है नौ, तो नौ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सत्ताईस और इसको नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो अट्ठारह। अब क्या बोल रहा है, बोल क्या रहा है, कितने वर्ष बाद, कितने वर्ष बाद ये इस अनुपात पर आएगा। तो कितने वर्ष बाद आएगा ये, अभी कितने का है, सोलह का है, होना कितना है सत्ताईस का, तो सत्ताईस में से सोलह लेस कर दो तो कितना बचेगा ग्यारह। तो आंसर क्या आ गया बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है कि एक परीक्षा में एक कक्षा में दस लड़कों का औसत पंद्रह है, जबकि कक्षा में पच्चीस लड़कों का औसत सोलह पॉइंट दो है, तो लड़कियों का औसत ज्ञात करो। अब लड़कियों का औसत ज्ञात करने के लिए दस लड़के हैं, ठीक है, और औसत स्कोर स्कोर कितना है पंद्रह, ठीक है। लड़कियां कितनी है, ये बॉयज है, ये गर्ल्स है, इनका पता नहीं है, छोड़ो। टोटल स्टूडेंट, टोटल स्टूडेंट कितने हैं पच्चीस, और इनका औसत कितना सोलह पॉइंट दो, ठीक है। अब किस प्रकार करते हैं, अब इसमें ये करते हैं कि ये छोटा है ये बड़ा है, तो मतलब ये कंफर्म है कि ये बड़ा आएगा, बड़ा आएगा तो इस संख्या को जीरो मान लो, तो इस पंद्रह घटा दो, इसमें से पंद्रह घटाएंगे तो जीरो, इसमें से पंद्रह घटाएंगे तो कितना आएगा, आप तो एक्स मान लो, एक्स आएगा, है ना। और सोलह में से पंद्रह गए तो एक पॉइंट दो, ठीक है। अब इसमें क्या निकालना है, इसका मान निकालिए, पंद्रह को एक्स से गुणा करो तो पंद्रह गुणा एक्स बटा टोटल स्टूडेंट कितने हैं पच्चीस, और बराबर कितना है एक पॉइंट दो, तो एक्स का मान कितना आएगा तीन, ये पाँच, पाँच सौ पाँच को गुणा करेंगे तो जीरो पॉइंट चार, तो, तो दो, तो ये कितना था, ये एक्स कितना आ गया दो, तो दो प्लस पंद्रह कितना आ गया सत्रह, तो आंसर क्या आ गया सत्रह, ठीक है। यह आज की क्लास यही समाप्त होती है। आज के लिए मैं क्षमा चाहता हूं कि आज मैं आपके कमेंट नहीं देख पाया, इसलिए। और कल की परसों की, ये कल की परसों की और सोमवार की छुट्टी रहेगी, मंगलवार को फिर अपनी क्लास रहेगी। आप सभी आप सभी को होली की बहुत बहुत अच्छी शुभकामनाएं, बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सभी सकुशल रहे, आपका परिवार को भी बहुत सारी दिल से हार्दिक शुभकामनाएं, और आप अच्छी ऊंचाइयों अच्छी सफलताएं प्राप्त करें, ये ऐसे मैं आपसे आपके लिए कामना करता हूं। और मिलते हैं मंगलवार को, तब तक आप दो दिन एंजॉय कीजिए और कल तो पढ़ना है बस, कल इन्हीं इस क्लास को ही वापस देख लेना है, ये थोड़ी कंप्लीट मैंने करवा दी, ठीक है। धन्यवाद।